क्रिश्न दाके देखो, कौन ऐसे घंड़ी बजा रहा है? जी सर्वी. इस तरह बेल बजाने का मतला? कोई बहुत ही जल्दी में होगा. लेकिन कौन हो सकता है? पता नहीं. करुन, कहीं हॉस्पिटल से कोई बुरी ख़बर तो नहीं? चलो. सितर रिल सार्व. क्या कर रहे थे तुम? दरवास आप खोलने में इतना वक्त क्यों लगा दिया हाँ? क्या कर रहे थे तुम? उन भीगवांगों की सेवा? तुम्हारी माल किन दरवास के भार खड़ी हैं? और तुम मक्वास के का में लगयो? जवाब किन... तुम्हें क्या लगा? मैं घर लोटकर नहीं आओगी, हाँ? आओगी क्यों नहीं, शितर? शादी के बाद बेटिया अपने माईके आती है. आती ही नहीं है, सुनिती. माईके में रहती भी है. लेकिन तुम किस हैसियत से यहां रह रही हो, हाँ? यह ना तो तुम्हारा माईका है, और ना ही ससुरान फिर भी यह मेरी मा का घर है. इसका? यह गर इसका कब से हो गया? मेरी भहू उस मा की बात कर रही है, जिसने मेरे बेटे को पाला पोसा है. जिसने उसे मा का प्यार दिया है, और जो आज भी उसकी मा है. वाह, how convenient, ये धन्दॉलत, इसजद शाहरत, एशो आराम छोड़के ना जाना पड़े, इसलिए वह अब भी तुम्हारे बेटी की माँ है, हाह, जबकी ये अच्छी तरह से साबित हो गया है, कि वो तरुन की माँ नही है, तुम तरुन की माँ हो, ये मेरी माँ है, और मैं ये हमें, हम तो पस इतना चाहते हैं, कि वो औरत, जो जिन्दगी और मौत की लड़ाए लड़ रही है, उसे ये ना पता चले, कि उसका बेटा उसका नही है, तुम भूर रहे हो तरुन, वो ये रास औरड़ी जानती है, इन फाक्ट, हम से पहले ही जानती है, कि तुम उनके ब जानती नही है, तो जान जाएंगी, ये तुम क्या कह krijgen जो शीटल, तुम उनहें पता देना आछ़ए, क्योंते सच पता है? तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी, शीटल, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी, क्योगि तुम जानती हो की मा को कितना बड़ा सादमा पहँचे गा, ये त इंतिसार में? कि जब मा कहेंगी, तब जाओगी. यही कहा था ना तुमनों मजस सुनी थी. रजाने मा कब कहेंगी? वो तो कुछ बोली नहीं सकती. लेकिन वो सुन तो सकती है, ना? सब कुछ सुन सकती है वो. अगर तुम लोग चाहते हो, कि मा कुछ ना सुने, उन्हें कोई सदमाना लगे? तो उठाओ अपना सामान, और निकल जाओ मेरे खासे. अभी इसी वक्त निकल जाओ. अपना साद कुछ ना ना से बिसा पासे. अभी जाओ लोगे पासे. अभी जाओ मेरे पासे. झाल झाल